हलो एबरिवन, वेलकम टू विपेस एड़ा, विपेस एड़ा पर आप सभी का स्वागत है, आज है 19 माई और आज हम 19 माई 2021 से जितने भी करेंट अपके एक्जाम पॉइंट ऑफ व्यूस से इंपॉर्टेंट होगा उन सभी को डिस्कस करेंगे, इसके साथ ही उस न्यूस से स संबंदित कुछ मत्पुन तत है, जो आपके एक्जाम पॉइंट ऑफ व्यूस से इंपॉर्टेंट होने वाला है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे, यदि आपको डेली करेंट अफेर्स का PDF चाहिए, तो आप जोइन कर सकते हैं हमारा टेलिग्राम चैनल, आपको टेलिग्राम पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें, अगर कोई वीडियो इस चैनल पर अप्लूट की जाता है, तो आप उसे मिस न करें, अर्थात आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, तो चलिए देखते हम आज का पहला प्रस्ट, आज का हमारा पहल में रहा है, तो आपके पास ऑप्शन है, A. मधपरदेश, B. महराष्ट, C. राजस्थान, D. हरियाना, ब्लैक फंगस को महमारी घोसित करने वाला राज बना है, राजस्थान, तो इस प्रसंद का सही अंसर होगा, ऑप्शन C. राजस्थान, ये हैं असोग गहलोत और ये र जो कि राजस्थान के मुख मंत्री हैं, और एक चीज़ और मैं बता दूं कि ब्लैक फंगस को अन्य नाम से भी जाना जाता है, जिसका नाम है मुकर माइकोसिस, तो अगर ब्लैक फंगस और मुकर माइकोसिस सब्द आता है, तो इस तरह से प्रसंद में अगर एक्जाम में गूगल क्लॉड निकिस के साथ वागयदारी किया है, ए नासा, बी स्पेसेक्स, सी इसरो और डी रासकमास, देखे, सैटलाइट इंटरनेट सेवा परदान करने के लिए गूगल क्लॉड ने स्पेसेक्स के साथ साज़े दारी किया है, तो इस प्रसंद का सही अनसर होगा, option B SpaceX अब इसे देख लेते हैं थोड़ा डिटेल में SpaceX और Google Cloud के बीच Starlink उपग्रह के माध्यम से अर्थात Starlink सेटलाइट के माध्यम से internet सेवा परदान करने के लिए एक समझाओता पर हस्ताचर किया गया है Starlink Project के तहत एक जो सेटलाइट सेवा अर्थात internet सेवा जो परदान के जाएगा तो इन दोनों के बीच जो समझाओता किया है किसके बीच Google Cloud और Starlink SpaceX के बीच और ये प्रजेक्ट किसके तहत के जाएगा Starlink Project के तहत अब चुकिए option में दो तीन Space Agency और थी तो उसको भी हम देख लेते हैं NASA किस देश के Space Agency है USA राइट इसरु किस देश के Space Agency है इंडिया और रॉसकमोस किस देश के Space Agency है रूस अर्थात रसिया तो इतना आपको इस प्रशन से याद रखना है कोई भी प्रशन अगर आप पढ़ते हैं तो उसे Associated Fact पर एक बार नजर जरूर डालने कोई कि कई बार क्या होता है कि हमारी जो आदत बन जाती है Multiple Choice Question को सुल्व करने का Just we read the question and answer the जो relevant answer होता है उस पर टिक लगाते हैं बढ़ जाते हैं Just try to think about the other option also कि इस से क्या हमारे लिए जो future में Current Affairs के topic बन सकते हैं अगला प्रस्ण है किस राज के मुख मंत्री के द्वारा सबजी के लिए मोमा मार्केट का सुबरम किया गया है बहुत important प्रस्ण है मोमा मार्केट का सुबरम किया गया है ए अरोनाचर प्रदीश बी मध्य प्रदीश सी मिघाले अगर आपको हमारा जो वीडियो है हमारा जो प्रियास है अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को भी share करना ना भूलिए मोमा मार्केट का जो सुबरम है वो मनिपूर सरकार के द्वारा किया गया है तो इस प्रस्ण का सही अंसर होगा option D. मनिपूर अब हम देख लेते हैं इसे news में तीक है मनिपूर सरकार के द्वारा ताजी सब्जी और थाथ fresh vegetables के home delivery के लिए एक smartphone application मनिपूर Organic Mission Agency इस मोमा का फोटपम क्या है मनिपूर Organic Mission Agency launch किया गया है और इसका purpose क्या है fresh vegetable का home delivery ठीक है इस रखास करके ऐसे समय में जब परतिक स्टेट में lockdown की स्थिती बनी हुई है इस स्थिती में जो इस तरह का application का यूज किया दारा है विभिन सरकारों के दोरा किया really काबल इतारीफ है और ऐसा करना भी चाहिए जो MOMA application है वो किसके दोरा लाँच किया गया है मनिपूर की सरकार का दोरा और इस MOMA का full firm क्या है मनिपूर Organic Mission Agency और इसका purpose क्या है ताजी सबजियों की home delivery करना ठीक है ये प्रस्शन तो आपको समझ में आ गया अब चुकि मनिपूर निउज में है तो हम देख लेते हैं उसको map पर आएए देखते हैं map पर ये नौर्थ इस्ट का जो जितना भी area है उसका map है अब नौर्थ इस्ट area में आप हमें बताएए कि मनिपूर कहां है आपको एक-एक जो राज है वो pinpoint आपको उंगली पर होना चाहिए आप जस्ट mind में map रखिये सामने और mind में सोचिए कि कहां से कहीं से भी start केजिए अगर आप start कर रहे हैं suppose that आप start कर रहे हैं असम से देन इसूट स्पीक लाइक इस असम रोनाचल परदेश नागालाएंट ठीक है मनिपूर मिजोरम तिरपूरा मेगाले तो एक सिक्वेंस वाई या मेगाले से अगर आप start कर रहे हैं so you can speak like this मेगाले तिरपूरा आप circulate anti-clockwise घुम लिजए देखें दो तरीके हैं इधर आप start जब करते हैं किसी भी चीजों को तो या तो clockwise start किजए anti-clockwise start किजए so suppose that if we are starting as clockwise then how we will read Assam अरणाचल प्रदीश, नागालेंड, मनिपूर ठीक है, मिजोरम तिरपूरा और मेगाला है so ये कितने state होगे आपको seven sisters और इसी को हम क्या बोलते हैं seven sister भी बोलते हैं ठीक है और एक इधर है सिक्कम तो इसको भी आपको याद रखना है so मनिपूर सरकार के दोरा किया गए तो मनिपूर कहा है इसको अटाइए दोरा सरा अब आएए देखते हैं मनिपूर को देखें ये है मनिपूर और मनिपूर की रधानी कहा है इमफाल सारे के रधानी भी आपको मालूम होना चाहिए मनिपूर की द्रधानिका है इंपाल और मनिपूर के बरतमान में मुख मंत्री कौन है एन्बिरेंसी और मनिपूर के बरतमान में राजपॉल कौन है नजमा हेवतुला तो इतना तो आपको मालूम होना ही चाहिए इसकी अलावे थोड़ा सा और इनिसेटी भी ले लीजिए यहीं पर अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि मनिपूर से जो सटे राज्य हैं वो कौन कड़ है अर्थात जो मनिपूर है किस के साथ अपना बोर्डर सेयर कर रहा है तो देखे क्या नागालेंड के साथ share कर रहा है मनिपूर यस कर रहा है क्या आसाम के साथ share कर रहा है yes कर रहा है क्या मिजोरम के साथ कर रहा है yes कर रहा है क्या तिरपूरा के साथ कर रहा है तो नहीं तो किस के साथ हो गया आसाम नागालेंड और मिजोरम so मनिपूर share boundary with only three states that is नागलेंड उपर में नागलेंड है सौथ में मनिपूर है you can say सौथ वेस्ट और फिर नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट में असाम पड़ जाता है इसकान so these three states touches the boundary of मनिपूर and the capital of मनिपूर और बरतमान में जो मनिपूर के मुख मंत्री है वो है एन बिरेंशी और मनिपूर के राजपाल है नजमा है अगला प्रस्ण है सुजुकी मोटर साइंकिल इंडिया के नए कंपनी हेट किसे बनाए गया है आपके पास option है so प्रस्ण में आगे से बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है विपेसी अड़ा को सब्सक्राइब कर लिजे और जो बेल आइकन बना हुआ है उसे नोटिफियाई कर लिजे so that आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें अगर आप डिसएगरी है वीडियो आपको लगता है एक guidance की तरूप में काम करेगा तो अब आपको बताना है कि सुझुकी motorcycle इंडिया के नए company head किसे बनाये गया है तो जो सुझुकी motorcycle इंडिया के नए company head है वो है सतोसी उचिदा तो इस प्रसंट का सही अंसर होगा option A सतोसी उचिदा यह देखे पिक्चर में आप देख सकते हैं यह है सतोसी उचिदा और इनको नए company head बना देया है सुझुकी company जो इंडिया में है उनका head बनाया है सुझुकी motorcycle कारपोरेशन का स्थापना होगा था अक्टूबर 1909 में और सुझुकी motor corporation के स्थापक है मीचियो सुझुकी और यह company कहां का है जापान का है अगला प्रस्ण है भारत का पहला क्रिशी निर्याद सुब्धाकेंद्र का सुबरम कहां किया गया है बहुत ही important प्रस्ण है आप कह सकते हैं three star प्रस्ण है यह जब हम पढ़ते हैं तो BBI जो प्रस्ण ब बैस स्थापकेंद्र कर смотрите कईने कई gusto मिल जाएंगे एकजाम में एक खुल्कता बी लुध्यान चीपो ने दी लगनों गो अग्रिकल्चर एक्सपोर्ट फैसिलिटी सेंटर इसको क्या बोलते हैं अग्रिकल्चर एक्सपोर्ट फैसिलिटी सेंटर सो भारत का पहला अग्रिकल्चर एक्सपोर्ट फैसिलिटी सेंटर जो बनाये गया है वो पूने में बनाये गया तो इस प्रसंद का सह ये अंसर होगा option C, पूने में, थोड़ा सा डीटेल में देख लेता हैं इसको, महराष्ट चैंबर ओफ कॉमर्स इंडस्टी और अग्रिकल्चर निशनल बैंक फॉर अग्रिकल्चर और रूलर डेवलप्मेंट के सही योग से, पूने में भारत का पहला क्रिशी निरुव्या सही योग से, पूने में भारत का पहला क्रिशी निर्यात सुप्धाकेंद्र की शुरुवात किये हैं, कौन-कौन? आपको नवाड से, एकनोमिक सेक्षन के अंदरगत, हमेशा कहीं न कहीं आपको एक्जाम में टकरा जाएगा, सो नवाड की स्थापना हुई थी, 12 जुलाई, 1982 को, और नवाड का मुख्याला है, मुंबई में, और नवाड के बरतमान में जो अध्याच्छ है, वो हैं, जी आपको कोई सुझाब हो, तो आप कमेंट सेक्षन में लिकर, आप अपना सुझाब हमें बता सकते हैं, आज के ये बस इतना ही, धन्यवाद,